Rinku Singh finishing का किंग। क्या rinku singh वाकई में महेंद्र सिंह धोनी है जैसी तरीके से बातें चल रही हैं इतने टाइम से?
भाई सूर्या भाऊ कह तो रहे हैं, मुझे किसी की याद आ रही है।
हाँ, याद तो आ रही है।
rinku Singh के फिनिशिंग स्किल्स को देखकर बहुत से लोगों को याद आ रही है, सिर्फ अकेले सूर्या भाऊ को नहीं। rinku singh अब वो बहुत से लोग ऐसे कह रहे हैं कि इंडिया के नए फिनिशर rinku singh इंडिया को फिनिश नहीं कर रहे हैं, इंडिया के लिए बढ़िया फिनिश कर रहे हैं भाई।
हाँ हाँ, इंडिया के लिए बढ़िया फिनिशर बन रहे हैं rinku singh और rinku singh के बारे में बड़ी तारीफें चल रही हैं, पर क्या वो वाकई में वो खिलाड़ी हैं जो टी ट्वेंटी टीम में अपने आप को पहुंचा पाएंगे, वर्ल्ड कप की उस टीम में यहां पर अपना नाम लिखवा पाएंगे? rinku singh के बारे में आज बात करेंगे क्योंकि rinku singh ने ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट जो पहले दो टी ट्वेंटी मैच हैं उसमें सबसे जबरदस्त अगर स्टैंप, मतलब पर सबसे जबरदस्त अगर स्टैंप किसी ने छोड़ी है,
भाई आराम से टूट जानी है, घड़ी भी टूट जानी है, महंगी है वो।
सबसे जबरदस्त अगर स्टैंप किसी ने छोड़ी है तो वो rinku singh है।
भाई rinku singh का लेकिन देख के ऐसा लग नहीं रहा है कि ये आदमी अभी नया नया टीम के अंदर आया है।
हम्म,
एक तो पता नहीं, या तो केकेआर के अंदर उनको जो फिनिश करने की आदत पड़ी है उस तरीके से, आ मैं कर लेंगे, वो सही बात है।
हाँ, वो पांच छक्के मारने के बाद आदमी मतलब दिमित्री मैस्करेनस थोड़ी बनता है हमेशा, मतलब कभी-कभी युवराज सिंह भी बन जाता भाई।
कभी कभी युवराज सिंह भी बनते हैं और rinku singh भी बन जाते हैं।
हाँ
और जिस तरीके से मेरे को लग रहा है वहां पे उनकी जो खैरियत करी है ना, वो क्या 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 बोलते हैं वो, अरे बड़ी अच्छी सी होती है।
हाँ
चंदू चंदू पंडित जी जो वहां पे हैं, उन्होंने जो उसको टेक केयर करा है, हाँ मैं कह रहा हूं कि उसकी वजह से एक ठहराव दिखता है।
हाँ हाँ, निखारा है। पर दिनेश कार्तिक कह रहे हैं कि अभिषेक नायर ने निखारा है इन्हें, जिसने भी,
चलो जिसने भी निखारा है, निखर तो इंडिया के लिए रहा है ना। अब वो कहीं भी जाए, वो केकेआर जाए या फिर कहीं सीएसके निकल जाए, हमें क्या।
बिल्कुल, और कहीं कहीं बिल्कुल। और rinku singh ने पहले मैच में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जब Team India को सबसे बड़ा टी ट्वेंटी में इतना बड़ा स्कोर चेस करना था, तब वहां पर 14 बॉल में 22 रन बनाए थे।
हाँ।
वो तो वो छक्का माना नहीं जा रहा, नहीं तो 15 बॉल में 28 होते।
हाँ, कौन था ये?
ले, हाँ।
ऑस्ट्रेलिया का बॉलर था ना ये, रणदीप, सू, सूरज रणदीप जैसे श्रीलंका के वो प्लेयर थे, उन्होंने वीरेंद्र सहवाग के साथ जो करा था लास्ट बॉल पे नो बॉल डाल के।
<laughs> पर यार यहां पर तो उससे गलती से हो, यहां पर तो मतलब एक बॉल में एक रन बनाना था इंडिया को, भाई ने छक्का मारा rinku singh ने।
हाँ तो मैं वही तो कह रहा हूं, मगर बॉलर ने मेरे को सूरज रणदीप की याद दिला दी।
हाँ ले, लेकिन लेकिन जो लोग बात करते हैं बार बार के यार इस तरीके से बात हो रही थी कि ये जो rinku singh नाम का लड़का है, हाँ
हाँ ये बड़ा पुराना चावल सा लगता है यार ये आदमी, ऐसा लगता नहीं है। इतनी मैच्योरिटी कहां लेकर, मतलब कहां से लेकर आया, कहां लेकर जाएगा, क्या बात कर रहे हो?
अलीगढ़ से, अलीगढ़ से, मतलब अलीगढ़ के ताले फेमस हैं, उसके बाद ये rinku singh ही फेमस निकले हैं।
हाँ हाँ, ओ
एएमयू वाले बुरा मान जाएंगे, बट मूविंग ऑन। <laughs> लेकिन यहाँ, यहाँ पर मैं अगर rinku singh की बात करें तो पहले मैच में तो चलिए वो फिनिश कर रहे थे, तो वो वाला जो उनका रोल था कि भाई इतनी बॉल में इतने रन, मतलब ये बनाने ही बनाने हैं, कैलकुलेशन।
हाँ, कैलकुलेशन बिठा ली दिमाग के अंदर कि इस तरीके से ही आगे बढ़ना है।
लेकिन दूसरे मैच में जब ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दूसरा मैच था और वहां पर Team India पहले बैटिंग कर रही थी, वहां पर उन्होंने, वहां पर जो फिनिशिंग थी वो अलग टच था, क्योंकि अब Team India को ना सिर्फ बड़ा स्कोर बनाना था पर ऐसा स्कोर बनाना था जो कि ड्यू से भी थोड़ा सा ज्यादा पहुंच जाए।
हाँ, जो कि मतलब ऐसे ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो भी है ना कि अगर कोई बचा हो कि भाई हमने रन बहुत खा लिए हैं, अब कि अब इससे ज्यादा और क्या हो सकता है, तो वहां पे rinku singh ने आके आखिर में वो जितनी भी हिम्मतें थी वो तोड़ दी थी।
हाँ हाँ, और क्या क्या हो सकता है भाई, नौ उसको हिम्मतें कहते हैं।
और उसे मैं वही कह रहा हूं, मैं को उसे हिम्मतें नहीं कहते, कुछ और कहते, लेकिन ठीक है चलो तोड़ा तो सही।
हाँ हाँ हाँ, लेकिन सही है। हाँ, नौ बॉल में इकतीस रन बनाए rinku singh ने दूसरे मैच में, चार चौके दो छक्के।
और जैसा कि आपने कहा हिम्मतों के साथ बहुत सारी चीजें और तोड़ डाली rinku singh ने वहां पर ऑस्ट्रेलिया की जबानें भी तोड़ डाली।
जबाने।
लेकिन rinku singh के बारे में इतनी जो बातें हो रही हैं वो सिर्फ इस वजह से नहीं हो रही क्योंकि एक दो मैच में ही अच्छा खेले हैं।
हाँ।
rinku singh के बारे में अगर मैं आपको रिकॉर्ड बताऊं तो पिछले मतलब पिछले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद नंबर पांच से लेकर नंबर सात तक वो जो फिनिशर वाला रोल जो Team India ढूंढ रही है उसमें पता है इतने सारे प्लेयर्स को ट्राई किया गया।
करेक्ट, हाँ। हाँ।
अक्षर पटेल को वहां पर ट्राई किया गया, तिलक वर्मा, वॉशिंगटन सुंदर, शिवम दुबे, दीपक हुडा, हार्दिक पंड्या और संजू सैमसन, सबको ट्राई किया गया है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। मेन बंदा लास्ट में बोला ना,
नहीं नहीं, ये मेन बंदा है तो टीम से बाहर चल रहा है ये है?
यही तो मैं कह रहा हूं। कितने वहां पे लोग परेशान हुए घूम रहे हैं,
नहीं, ये ये किसके लिए मेन बंदा है? ये सिलेक्टर्स के लिए तो मेन बंदा नहीं लग रहा है।
उनके लिए नहीं है, फैंस के लिए है।
हाँ, फैंस के लिए है, लेकिन यहाँ पर हाँ तो संजू सैमसन इस लिस्ट में जरूर है, हार्दिक पंड्या भी इस लिस्ट में जरूर है, लेकिन इन सबसे ऊपर हाँ मतलब वो तो देखिए जी पैसा बड़ी चीज है <laughs> लेकिन लेकिन यहाँ पर rinku singh का जो स्ट्राइक रेट है वो इन सारे खिलाड़ियों से सबसे ज्यादा है।
फैंस सबसे बोल रहे हैं कि कहां है संजू। हाँ, लेकिन गुजरात में नहीं है। <laughs> आ देखो,
यानी कि rinku singh ने बड़े बेहतरीन तरीके से फिनिश किए हैं मैचेस और बहुत बढ़िया जितने भी इनको मौके मिले हैं उसमें इन्होंने,
हम्म, हाँ, अभी तक जितने मिले उसके अंदर बहुत बढ़िया करा। आगे जैसे लॉन्गर रन में जाएंगे तो वैसे वैसे पता चलेगा कि स्टार्ट्स उसी दिशा में जा रही हैं या नहीं जा रही हैं। बाकी मैं कह रहा हूं, हाँ हाँ
इसके अलावा सैयद सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में भी इन्होंने बहुत रन मारे हैं। यूपी के लिए खेलते हुए दो सौ छप्पन रन बनाए इन्होंने सिर्फ सात पारियों में, और एक सौ सत्तर पॉइंट सिक्स सिक्स, सिक्स सिक्स का वहां पर भी स्ट्राइक रेट था, one seventy point six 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 का स्ट्राइक रेट था।
हाँ, किसका था? six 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 का। अच्छा फिर ठीक है, फिर ठीक है।
और यहां पर rinku singh ने भाई वहां पर भी तुड़ाई कर रखी है पूरी।
भाई मेरे को मजा नहीं आ रहा, मेरे को मजा नहीं आ रहा
अच्छा क्यों, अब आपको मजे चाहिए कि क्या क्या बुलवाना है, क्या डांस यहाँ पर?
यार। मुझे मुझे ना rinku singh, अगर आपको उसकी वो क्या बोलते हैं इंस्पिरेशन कहानी दिखानी है, सुनानी है, एक पैकेज बनाओ, एक पैकेज बनाओ, इंडियन आइडल या स्टार स्पोर्ट्स छाप का एक पैकेज बनाओ, वहां पे दिखाओ rinku singh खुद जाए दोबारा से अपने पिताजी के पास, पिताजी सिलेंडर डिलीवर करने जा रहे हैं, वो वहां पे पोचा पकड़ के किसी जगह पे वो कोचिंग इंस्टीट्यूट में बैठा हुआ है।
हाँ हाँ तो गरीबी के बारे में बताओ। हाँ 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 वो ना, ये तो नाट्य रूपांतरण हो गया।
अबे तो नाटक के लिए दूसरे कलाकार लेके आते हैं, रिंकू है उसके पिताजी को साथ में लेके आ जाते हैं। अबे पैकेज चला रहे हैं यार वो लोग, इंडियन आइडल बना के रख दिया, नेहा कक्कड़ बैठी जज कर रही है वहां पे, टेसुए बहा रही है।
ये ये ये
rinku singh की मतलब कहानी सुनानी है तो जरूरी है ये हरकतें करनी है, इसलिए मैं कह रहा हूं मजा नहीं आ रहा।
बिल्कुल नहीं, और आ, <laughs> नहीं, लेकिन rinku singh की जो कहानी है, वो जो पुरानी कहानी है, स्ट्रगल की कहानी है, वो तो सबको पता है।
एक आध पैकेज यहाँ भी डालो।
लेकिन ऐसा लग रहा है कि rinku singh अपनी परफॉर्मेंस से एक अलग कहानी लिखने वाले हैं और Team India को ऐसा लग रहा है कि एक नया फिनिशर मिल गया है। क्या आपको भी लगता है कि rinku singh को लगातार मौके मिलने चाहिए, क्योंकि जो परफॉर्मेंस इन्होंने, और सबसे डिफिकल्ट नंबर पर आते हैं, तो जो परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाई है सेल्फलेस और वो फिनिशर वाला रोल जो कि Team India के पास बहुत साल से, इनफैक्ट महेंद्र सिंह धोनी के बाद से वो फिनिशर वाले रोल में कोई भी प्लेयर नहीं बना।
हाँ, सेल्फलेस। एक्सक्यूज मी, आप टी ट्वेंटी खेल रहे हैं, दिनेश कार्तिक को कैसे भूल सकते हैं?
हाँ,
फिनिशर वर्ल्ड कप गए थे वो।
दिनेश कार्तिक को ऐसे बोल सकता हूँ क्योंकि क्योंकि जब वर्ल्ड कप खेलने आए थे तो ऐसी परफॉर्मेंस निकली थी उनकी।
<laughs> क्या बात कर रहे हो? ओह that way.
हाँ तो मतलब ऐसे मैं बोल गया, लेकिन हाँ तो यहाँ पर मतलब जिस तरीके की परफॉर्मेंस Rinku Singh ने दी है, सबका दिल जीता है।
जैसे जैसे वहां पर ऋषभ पंत को भूल गए थे ऐसे।
पर क्या आपको लगता है कि Rinku Singh को और मौके मिलने चाहिए और क्या Rinku Singh अगले एम एस धोनी हो सकते हैं एज अ फिनिशर? कभी आप उनसे विकेट कीपिंग करा लो। मैं मैं ये कह रहा हूँ कि एज और कभी उनसे कहो कि चल कप्तान बन जाओ, वो कहे हैं जी आए, <laughs> वो कहे आए।
अच्छा। वो तो बन जाएंगे। कप्तानी कप्तानी कहते हैं बैंगन।
<laughs> लेकिन यहाँ पर Rinku Singh का एप्रिसिएशन में था ये वीडियो। हमें Rinku Singh बड़े पसंद आ रहे हैं, अगर आपको भी पसंद आ रहे हैं तो वो आप कमेंट्स कमेंट सेक्शन में लिखकर बता दीजिए अगर आप Rinku Singh को सपोर्ट करते हैं कि Rinku Singh को वर्ल्ड कप में लेकर जाओ।
वर्ल्ड कप लेके चलो यार, छोटी बात नहीं करनी।
और अगर आपको लगता है कि नहीं अभी इतना ज्यादा एक्साइटेड होने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा टाइम और देना चाहिए, तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। मेरा नाम है chayan rastogi और आप देख रहे हैं स्विच।
मैं हूं abhishek manchanda। स्विच।